नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर राम जन्मभूमि का विवाद कितने साल पुराना है। है दोस्तों, आज ये वीडियो बनाते वक्त मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। मैं ये तो नहीं जानता हूं कि आप ये वीडियो कब देख पा रहे हैं, लेकिन आज ये वीडियो 5 अगस्त को ही शूट हो रहा है और आज ही के दिन हमारे ram mandir का जो शिलान्यास है वो वहां पर संपन्न हुआ है। आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने वहां पर शिलान्यास किया है और अब वहां पर मंदिर निर्माण का कार्य जो है वो शुरू होने वाला है। तो इसी पार्श्वभूमि पर आज हम इस पूरे राम जन्मभूमि का सफर देखने वाले हैं कि जब से राम जन्मभूमि का जो मंदिर था वहां पर बना हुआ, उसे तोड़कर वहां पर मस्जिद बनाई गई। फिर तकरीबन 500 साल तक ये बहुत बड़ी जो लड़ाई थी वो चली थी और आज 5 अगस्त को फाइनली वहां पर शिलान्यास हुआ है। तो दोस्तों इसी की पूरी जर्नी आज हम देखने वाले हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को फटाफट कर दीजिए सब्सक्राइब, जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये सारी कहानी शुरू होती है 1528 में, जब बाबर का एक जो कमांडर था यानी कि सरदार था, उसने वहां पर अपनी मस्जिद खड़ी कर दी थी। वहां के मंदिर को तोड़ के वहां पर मस्जिद जो है वो बनाई गई थी। उसका नाम था मीर बाकी। तो इस मीर बाकी ने वहां पर मस्जिद बनवाई थी। उसके बाद दोस्तों 1885 में इसके ऊपर सबसे पहला मुकदमा चला था और ये जो मुकदमा था या पीआईएल थी वो दायर की थी वहां के जो महंत थे रघुवीर दास, उन्होंने वहां पर ये पीआईएल जो है वो फैजाबाद कोर्ट के अंदर दायर की थी और वहां पर उन्होंने ये मांग की थी कि जो disputed land है उसके बाहर हमें कैनोपी बनाने की इजाजत दी जाए। हालांकि तब के कोर्ट ने इस पूरे पीआईएल को खारिज कर दिया था और कोर्ट ने ये जो निर्माण करना था उसे परमिशन नहीं दी थी। उसके बाद तकरीबन तिरसठ सालों तक वहां पर कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन उन्नीस सौ उनचास में वहां पर प्रभु राम, सीता और लक्ष्मण जी की मूर्तियां लगाई गई। तो दोस्तों 1950 में फिर से एक बार कोर्ट के अंदर पीआईएल डाली गई, जिसमें अंदर कहा गया कि वहां पर अभी जो आइडल रखे गए हैं उनकी पूजा और जो भी सारा चीजें होती हैं वो करने की अनुमति हमें दी जाए, लोगों को वहां पर जाकर पूजा करने की, वहां पर जाकर अपने भगवान के दर्शन करने की अनुमति दी जाए।
और ये जो पीआईएल थी वो दायर की थी गोपाल सिमला विशारद और परमहंस रामचंद्र दास जी ने। बाद में उन्नीस सौ उनसठ में निर्मोही अखाड़ा जो है उन्होंने फिर से एक बार पीआईएल दायर कर दी और उसमें उन्होंने ये मांग की कि ये जो सारी लैंड है वो उन्हें सौंप दी जाए क्योंकि वही रामलला का जन्म स्थान है। बाद में 1961 में सुन्नी वक्फ बोर्ड ने भी वहां पर पीआईएल दायर कर दी और उस पूरे के पूरे लैंड के ऊपर अपना हक बताना शुरू कर दिया। दोस्तों, बाद में 1 फरवरी 1986 में वहां की लोकल कोर्ट ने यह फैसला किया था कि अब वो जो पूरी लैंड है जहां पर, अ, मूर्तियों को रखा गया है वो एरिया जो है वो हिंदू वर्शिपर्स के लिए खुला कर दिया जाए, यानी कि भक्त अब वहां पर जाकर के अपने भगवान के दर्शन कर सकते थे, उनकी पूजा कर सकते थे। बाद में 14 अगस्त उन्नीस सौ उनासी में, अ, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यह भी ऑर्डर दिया था कि वहां के जो आइडल्स थे उनका मेंटेनेंस किया जाए, क्योंकि अब वो बहुत सारे लोगों के धर्म का और उनकी श्रद्धा का विषय बन चुका है। बाद में 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में कार सेवकों ने वहां पर जाकर के Babri Masjid का जो ढांचा था उसको तोड़ दिया, उसको डिमोलिश कर दिया गया था। हालांकि उसके बाद देश में बहुत ज्यादा तौर पर दंगे हुए, लेकिन वो कार सेवकों ने वहां पर करके दिखाया था। दोस्तों, अगली सबसे बड़ी मूव हुई अप्रैल 3 उन्नीस सौ तिरानवे में, जब कोर्ट ने वहां पर अयोध्या एक्ट को लागू कर दिया, यानी कि उसको इंट्रोड्यूस कर दिया। उसके अंदर था ये कि उस डिस्प्यूटेड एरिया का कुछ एरिया जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आने वाला था। हालांकि इसके खिलाफ भी कई सारी, अ, जो है वो पीआईएस दाखिल कर दी गई। इसके लिए सबसे पहले इस्माइल फारूकी ने वहां पर, अ, इलाहाबाद कोर्ट के अंदर, इलाहाबाद हाई कोर्ट जो है उसके अंदर पीआईएल दायर की थी कि ये जो, अ, पूरा एक्ट है वो हमें सही नहीं लग रहा है और उसके अलग-अलग एस्पेक्ट्स को वहां पर चैलेंज कर दिया गया था। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो अधिकार होता है जो कि आता है 134 ए के अंडर, उसके मुताबिक ये जो सारे पीआईएल्स थे वो अपनी तरफ ट्रांसफर करवा लिए। बाद में 24 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में जब ये पूरा मुकदमा चल रहा था तब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि ये जो मॉस्क है, ये जो मस्जिद है वो इस्लाम के लिए इंटीग्रल नहीं है, यानी कि ये कोई जरूरी चीज वहां पर नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने ही 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे के अपने बयान में कहा था। बाद में अप्रैल 2002 में फिर से एक बार हाईकोर्ट ने मुकदमा चलाया कि आखिरकार ये जो disputed land है वो किसकी है।
यानी कि सुन्नी वक्फ बोर्ड की है या जो निर्मोही अखाड़ा और जो बाकी के जो हिंदुत्ववादी लोग थे, जो वहां पर ram mandir बनाना चाहते थे, उनका है। तो इसके लिए फिर से हियरिंग चालू हो गई। उसके बाद 13 मार्च 2003 को सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि वहां पर किसी भी धर्म की कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी, ना ही वहां पर नमाज पढ़ा जाएगा और ना ही वहां पर भगवान की पूजा अर्चा की जाएगी। बाद में सितंबर 30 2010 में ये मेजॉरिटी से ये फैसला हुआ, 2-1 की मेजॉरिटी हुई थी कि ये जो पूरी disputed land है इसकी तीन हिस्से किए जाएंगे। पहला हिस्सा जो था वो जाएगा सुन्नी वक्फ बोर्ड को, दूसरा हिस्सा जो जाएगा वो जाएगा निर्मोही अखाड़े को और तीसरा हिस्सा जो है वो जाएगा रामलला को। तो हालांकि इसके ऊपर भी काफी ज्यादा डिबेट हुई, लेकिन तब कोर्ट ने यही फैसला दिया था कि ये जो लैंड है वो तीन हिस्सों में बंटने वाली है। बाद में 9 मई 2011 को जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसने हाई कोर्ट का जो verdict था उसके ऊपर स्टे ऑर्डर लगा दिया, क्योंकि ये जो बंटवारा हुआ था वो कई लोगों को ऐसा लगता था कि बहुत गलत हुआ है। इसकी वजह से बाद में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस ऑर्डर के ऊपर स्टे लाया गया था। बाद में 21 मार्च 2017 को जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ India है उन्होंने ये कहा था कि ये जो पूरा मामला है इसे आप out of the court settlement के द्वारा सुलझाने की कोशिश करें। तब हमारे चीफ जस्टिस थे जस्टिस खेहार। तो जस्टिस खेहार जी ने ये कहा था कि अगर हो सके तो out of the court settlement करके इस पूरे मामले को बंद कर दिया जाए या हमेशा हमेशा के लिए सेटल कर दिया जाए। बाद में दोस्तों 7 अगस्त 2017 को सुप्रीम कोर्ट के तीन जजेस का पैनल वहां पर तैयार किया गया और उस पैनल को उन्नीस सौ चौरानवे में जो इलाहाबाद कोर्ट ने डिसीजन लिया था उसको जो चैलेंज करने वाली पीएल्स थी उनको स्टडी करने के लिए वहां पर लगाया गया था और उन तीन जजों के बेंच ने उन सारे के सारे मुकदमों को वहां पर स्टडी किया था। बाद में 8 फरवरी 2018 को सुप्रीम कोर्ट ने जो सिविल अपील्स हुई थी, यानी कि लैंड के ऊपर की जो अपील्स हुई थी उसकी हियरिंग जो थी वो वहां पर शुरू कर दी थी। बाद में 20 जुलाई को फिर से एक बार सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो डिसीजन था वो रिजर्व रख लिया। बाद में सितंबर 27 को सुप्रीम कोर्ट ने इस बात से इनकार कर लिया कि जो 5 जजों का पैनल है वही आगे की हियरिंग्स करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो नए सिरे से 3 जजेस का जो बेंच बिठाया गया है वही इसकी हियरिंग करेगा, जो कि 19 अक्टूबर को बनाया जाएगा।
बाद में अक्टूबर 19 को सुप्रीम कोर्ट ये तारीख फिक्स कर लेता है, यानी कि जनवरी की फर्स्ट वीक में इसकी जो पूरी कार्रवाई है ये शुरू होगी, ऐसा प्रारंभिक तौर पर सुप्रीम कोर्ट कहता है। लेकिन बाद में जो तीन जजों का बेंच बैठेगा वो इसका पूरा शेड्यूल बाद में तैयार करेगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कहा जाता है। बाद में दिसंबर 24 को सुप्रीम कोर्ट ये वहां पर आदेश दे देता है या तय कर लेता है कि अब इसके ऊपर जो भी पीआईएल्स दायर होंगी या जो भी लोग इसे चैलेंज करेंगे उनके सारे के सारे मुकदमे जो है वो 4 जनवरी 2019 से वहां पर लड़े जाएंगे या उसके ऊपर कार्रवाई होगी। बाद में दोस्तों 4 जनवरी 2019 को सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि जो भी अप्रोप्रिएट बेंच वहां पर बैठेगा या पैनल बैठेगा जजेस का, वो अपना जो डिसीजन है वो 10 जनवरी को देगा और उसके बाद ये सारी कार्रवाई जो है, टाइटल केस जो है, उसकी सुनवाई शुरू होगी। बाद में दोस्तों 8 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट एक 5 जजों की समिति गठित करता है, जिसके अंदर सबसे पहले जो थे वो थे हमारे रंजन गोगोई, जो इस पूरे मुकदमे के बाद रिटायर होने वाले थे। उसके साथ साथ एस ए बोबड़े भी थे, एन वी रामना भी थे, इसके अलावा यू यू ललित थे और डी वाई चंद्रचूड़ भी थे। तो इन 5 जजों के पैनल ने आगे चलकर ये पूरे केस की सुनवाई देखी थी। बाद में 10 जनवरी को इनमें से जो यू यू ललित थे उन्होंने अपने आप को कहीं ना कहीं बचा लिया और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से ये कहा कि इसकी जो अगली सुनवाई है वो नया पैनल जब बैठेगा, जो बैठने वाला था 29 जनवरी को, तो उनके साथ ही की जाए, क्योंकि वो उससे हटना चाहते थे। तो उन्होंने अपने आप को रेस्क्यू कर लिया और उसमें से वो हट गए। बाद में 25 जनवरी को फिर से एक बार नए 5 जजेस का जो है वो गठन किया गया। हालांकि पहले 4 जो थे वो तो थे ही, लेकिन एक जो थे वो नए जज उनको वहां पर शामिल कर दिया गया था। तो नया पैनल अब बन चुका था। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, उनके साथ S A Bobde, D Y Chandrachud, नए आए थे अशोक भूषण और साथ ही साथ थे एस ए नजीर। और इन पांचों जजेस ने आगे चलकर इस पूरे केस की हियरिंग जो थी वो सुनी थी। बाद में 29 जनवरी को सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से ये इजाजत मांगी कि उसके अराउंड, यानी कि जो disputed land है 2.77 एकर्स का, उसके अराउंड का तकरीबन 67 एकड़ का एरिया जो था वो सेंट्रल गवर्नमेंट ने वहां पर एक्वायर कर लिया था। तो वो जो पूरा एरिया था, वो जो पूरी लैंड थी, वो वहां के सारे लोगों को वापस करने की परमिशन सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट से मांगी थी। बाद में 26 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ने मेडिएशन के फेवर में डिसीजन लिया और फिर 5 मार्च ये तारीख वहां पर तय कर ली गई, ये तय करने के लिए कि कोर्ट अपॉइंटेड मेडिएशन को ये केस जो है वो ट्रांसफर किया जाए या न किया जाए। बाद में 8 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने मेडिएशन को ये सारा मामला जो है वो सौंपने की अनुमति दे दी या उनकी फेवर में डिसीजन दिया, जिसका नेतृत्व कर रहे थे हमारे एपेक्स कोर्ट के जो पहले पूर्व जज हो चुके थे एफ एम आई कलीफुल्ला। तो उनके पूरे नेतृत्व में ये पूरा जो था वो मुकदमा या हम कहें कि उसका पूरा आगे का हियरिंग चल रहा था। बाद में 9 अप्रैल को निर्मोही अखाड़ा ने फिर से एक बार सुप्रीम कोर्ट की गुहार लगाई कि ये जो 67 एकड़ का लैंड है जो कि एक्वायर कर लिया गया था वो उनके ओनर्स को ना दिया जाए। इसके लिए निर्मोही अखाड़ा ने भी वहां पर पीआईएल दायर कर दी। बाद में 9 मई को ये जो 3 मेडिएशन की कमेटी बिठाई गई थी जिनका नेतृत्व कलीफुल्ला कर रहे थे, तो उन्होंने अपना अंतरिम जो रिपोर्ट था वो सुप्रीम कोर्ट को सौंप दिया था। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने 10 मई को ये जो पूरा मेडिएशन का प्रोसेस है उसको 15 अगस्त तक की और मोहलत दे दी ताकि उसे ठीक तरीके से स्टडी किया जाए जो भी रिपोर्ट उन्होंने वहां पर सबमिट की थी उस रिपोर्ट को। बाद में आगे चलकर जो कार्य उनके ऊपर सौंपे गए थे उसके लिए भी 11 जुलाई को आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट ने उनसे वर्क प्रोग्रेस रिपोर्ट जो है वो मांग ली थी कि मेडिएशन का काम कैसे चल रहा है और क्या-क्या अब तक प्रोग्रेस हुई है। बाद में 18 जुलाई को मेडिएशन की जो प्रोसेस वाले लोग थे, जो 3 लोगों का ये मेडिएशन का बेंच बिठाया गया था, उन्होंने और मोहलत मांगी तो सुप्रीम कोर्ट ने और मोहलत उनको दे दी, लेकिन उनको ये कहा गया कि आपको आपका जो भी निर्णय होगा वो 1 अगस्त तक देना ही देना होगा, चाहे जो हो जाए 1 अगस्त तक आपको इसका रिपोर्ट जो है या फाइनल जो चीज है वो हम तक पहुंचानी पड़ेगी। बाद में 1 अगस्त को मेडिएशन का रिपोर्ट उनके पास एक कवर में पहुंचाया गया। बाद में 2 तारीख को यह निर्णय हुआ कि अब इस पूरे मुकदमे को हर दिन चलाया जाएगा, यानी कि हर रोज इसकी जो है वो हियरिंग होगी और ये शुरू होगी 6 अगस्त से। बाद में 6 अगस्त से ये पूरी जो हियरिंग है वो डे टू डे शुरू हो गई थी। 4 अक्टूबर के आते आते सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला कर लिया था कि ये जो पूरा का पूरा हियरिंग है ये 17 अक्टूबर तक खत्म हो जाएगा और इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो 17 नवंबर को आ जाएगा। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने यूपी गवर्नमेंट को ये भी डायरेक्ट किया था कि वक्फ बोर्ड का जो चेयरमैन है उसको भी उन्होंने सुरक्षा मुहैया कराई नहीं है, क्योंकि अब इस पूरे मामले का जो है वो रिजल्ट पास आ रहा था, तो हो सकता है कि लोगों की भावनाएं अगर बहुत ज्यादा उत्तेजित हो जाए तो किसी को हानि ना पहुंचे। इसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि सुन्नी बोर्ड का जो जो भी चेयरमैन है उसको सुरक्षा मुहैया कराई जाए। बाद में 16 अक्टूबर को ये पूरा का पूरा जो हियरिंग था वो रैप अप हो गया। जैसा कि उन्होंने कहा था कि 17 तारीख को ये पूरा का पूरा जो हियरिंग है वो रैप अप हो जाएगा और बाद में 17 नवंबर को ये फैसला आने वाला था, लेकिन 9 नवंबर को ही फैसला आ गया, जिसके अंदर पूरी की पूरी 2.77 एकड़ की जो पूरी लैंड थी वो रामलला के लिए वहां पर उन्होंने दे दी थी और वहां पर अब मंदिर ही बनने वाला था। साथ ही साथ उन्होंने ये भी ऑर्डर दिया था कि वहां पर मस्जिद बनाने के लिए अयोध्या के अंदर ही वहां पर 5 एकड़ की अलग से जगह दी जाए, जहां पर, अ, जो वक्फ बोर्ड के लोग हैं वहां पर मस्जिद जो है वो बना सके। हालांकि ये जब निर्णय आया उसके बाद कई लोगों ने इसका स्वागत किया, लेकिन सुन्नी वक्फ बोर्ड ने फिर से एक बार गुहार लगाई, रिव्यू पिटीशन दायर की, जिसको बाद में सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया और फिर इस बात पर मुहर लग गई कि ये जो पूरी की पूरी 2.77 एकड़ की लैंड है वो रामलला को ही मिलेगी, वहां पर ram mandir ही बनेगा। और आज के दिन 5 अगस्त 2020 को वहां पर शिलान्यास जो है वो संपन्न हुआ है। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा लेखा जोखा, एक जर्नी, एक उनका जो था वो सफर कि कैसे सबसे पहले वहां पर मंदिर गिराकर मस्जिद बनाई गई और बाद में कैसे इसकी इतनी बड़ी जो है वो, अ, कानूनी लड़ाई चली और बाद में आखिरकार रामलला ट्रस्ट को ये जमीन मिल गई। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो काम की लगी है, अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। जय श्री राम।